Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको ब्लाउज़ के लंबाई में कितना बढ़ाना है, जैसे अस्तर वाला ब्लाउज़ हो तो कितना बढ़ाना पड़ता है, नॉर्मल ब्लाउज़ होगा तो वो कितना बढ़ाना पड़ता है, तो ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो आप पूरा देख लो। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हमारे ब्लाउज़ में लंबाई कितनी रखनी है। अब देखिए, जब हम ब्लाउज़ की लंबाई नापते हैं तो ब्लाउज़ की लंबाई हमेशा बैक साइड से नापते हैं। जब हमारे ब्लाउज़ की लंबाई बैक साइड से नापते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पहले आपको इसकी पूरी लंबाई नापनी है। यहाँ पे हमारा जो शोल्डर जॉइंट होता है, यहाँ से यहाँ तक आपको पूरी लंबाई नापनी है। तो लंबाई आती है हमारी तेरह इंच। जितनी हमारे ब्लाउज़ की लंबाई होगी, अस्तर वाला ब्लाउज़ होगा तो आपको साढ़े तेरह इंच लेनी है। साढ़े साढ़े तेरह इंच लेने से क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी आपका क्वार्टर इंच सिलाई में चला जाता है और यहाँ पे क्वार्टर इंच सिलाई में चला जाता है। कभी-कभी क्या हो जाता है, किसी किसी का ये सिलाई में जो है वो ज़्यादा लेते हैं, यहाँ पे सिलाई ज़्यादा करते हैं, सिलाई में ज़्यादा दबाते हैं। तो आपको क्या करना है, आपके हिसाब से इसको बढ़ाना है। जैसे यहाँ पे आपको ऊपर क्वार्टर इंच या आधा इंच आपको छोड़ देना है और यहाँ पे भी आपको कितना आपको आधा इंच चाहिए या क्वार्टर इंच चाहिए, आप इस तरीके से यहाँ पे इसका इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन ले सकते हैं। लेकिन जब मैं आपको जब भी मैं ब्लाउज़ की कटिंग करती हूँ और ब्लाउज़ के लंबाई में कितना बढ़ाना है, तो यहाँ पे हम जब अस्तर का वाला ब्लाउज़ बनाते हैं तो उसमें हम आधा इंच लेते हैं, क्योंकि क्वार्टर इंच जो है ऊपर के साइड में दब जाता है और क्वार्टर इंच नीचे के साइड में दब जाता है। तो यहाँ पे हमारा तेरह इंच होता है, तो तेरह इंच की लंबाई जो है वो पूरी डिटेल्स में निकल जाती है। उसके बाद जैसे हमें ऐसा लगता है कि फ्रंट साइड में जैसे ज़्यादा लेना है क्या, ऐसा नहीं करना है। जैसे जब भी हम ब्लाउज़ में बारह इंच लम, तेरह इंच लंबाई है तो हमें चौदह इंच लेना है, या, या अस्तर वाला ब्लाउज़ होगा तो साढ़े तेरह इंच लेना है। तेरह इंच हमारे ब्लाउज़ की लंबाई होगी तो अस्तर वाले में आधा इंच बढ़ाना है, नॉर्मल ब्लाउज़ होगा तो उसमें एक इंच बढ़ाना है, एक इंच बढ़ाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जैसे फ्रंट साइड में जैसे ऐसे ऐसा लगता है किसी किसी को नए सिलने वाला कि फ्रंट साइड जो है वो ज़्यादा बढ़ानी पड़ती है क्या, ऐसा नहीं है। जैसे जितना भी हमने बैक साइड में बढ़ाया है उतना ही हमें फ्रंट साइड में लेना है। लेकिन यहाँ पे हम क्रॉस पट्टी क्या करते हैं, चार इंच और तीन इंच की लेते हैं। इसमें क्रॉस पट्टी थोड़ी ज़्यादा लेंगे तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा आता है वो इसमें चला जाता है, यानी कि दब जाता है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाता है, फ्रंट और बैक साइड जो है वो सेम आती है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, इसका आपको ध्यान देना है कि चार इंच की आपको क्रॉस पट्टी निकालनी है और तीन इंच की आपको इस साइड में निकालनी है। तो यहाँ पे हमें फ्रंट साइड जैसे बारह तेरह इंच की आपकी लंबाई होगी तो साढ़े तेरह इंच आपको फ्रंट में भी लेना है और बैक में भी फिर साढ़े तेरह इंच ही लेना है। नॉर्मल ब्लाउज़ होगा तो आपको एक इंच प्लस करना है, यानी कि तेरह इंच लंबाई होगी तो चौदह इंच लेनी है। इस तरीके से आपको लेना है। तो यहाँ पे मैंने आपको बहुत सिंपल तरीके से ब्लाउज़ में लंबाई, जैसे ऐसा कुछ नहीं है कि ब्लाउज़ की लंबाई जैसे पंद्रह सोलह इंच, सत्रह इंच, अठारह इंच ऐसी होती है, ऐसा कुछ नहीं है। साढ़े बारह इंच से सोलह इंच तक हमारे ब्लाउज़ की लंबाई रहती है, ज़्यादा से ज़्यादा तक सोलह इंच। बहुत लंबाई में ज़्यादा हाइटेड ज़्यादा होंगे तभी इतनी इतनी लंबाई आती है, नहीं तो आपका जो नॉर्मल ब्लाउज़ होता है इसमें साढ़े तेरह, साढ़े चौदह या पंद्रह इंच इस तरह से लंबाई जो है वो होती है। एक्स्ट्रा मार्जिन पकड़ते वो पकड़ के वो सोलह इंच बन जाती है। तो यहाँ पे आपको मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको ब्लाउज़ में लंबाई कितनी लेनी है, जैसे ब्लाउज़ की लंबाई होती है अस्तर वाले में आपको आधा इंच बढ़ाना है और नॉर्मल ब्लाउज़ में आपको एक इंच बढ़ाना है, इसका आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाया है। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.